जी सर, इंटरप्ट कर रहा हूँ मैं आपको सर कि सर इन प्रॉब्लम से वो डील कैसे करे सर?
देखिए, इन प्रॉब्लम से बताना चाहता हूँ कैसे डील करना है। सिंस फिजिकल आइसोलेशन हो चुकी है तो मेरे को लगता है कि जहां पे है अपने फैमिली मेंबर्स के साथ मैक्सिमम से मैक्सिमम टाइम स्पेंड करें। ऑनलाइन क्लासेस को बिल्कुल टाइम बाउंडली एक टाइम पे स्टार्ट करना है और एक टाइम पे खत्म करना है, ये नहीं कि रैंडमली किसी टाइम पे you can start. और बिल्कुल भी इस टाइम पे उनको स्ट्रेस ऑफ एग्जाम का स्ट्रेस लेने की कोई जरूरत नहीं है। फ्रेंड्स से वीडियो कॉलिंग के थ्रू कनेक्ट हो सकते हैं या कोई भी क्वेरी है अपनी टीचर से वीडियो कॉलिंग के थ्रू कनेक्ट हो सकते हैं। फिजिकल एक्टिविटी सिंस लॉकडाउन के दौरान कम हो गई तो उनको इस दौरान ज्यादा फिजिकल एक्टिविटी करनी चाहिए। फिजिकल एक्टिविटी जैसे कि एरोबिक्स कर सकते हैं, डांस के फॉर्म में कर सकते हैं, yoga कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं,
जी
या जैसे जो लोग म्यूजिक के शौकीन है वह म्यूजिक सुन सकते हैं, जो सिंगिंग के शौकीन है गाना गा सकते हैं।
बहुत बहुत
बेसिक हॉबी को अपने फोकस करना है इस दौरान।
सर मैं वापस आप जी मैम मैं पूछ रहा हूँ कि स्टूडेंट्स एंजाइटी और दूसरे mental health इश्यूज को अवॉइड कैसे करें, मतलब ऐसा क्या करें कि ये हो ही ना।
हेलो।
और मैम आपके पास भी स्टूडेंट्स आते होंगे काउंसलिंग के लिए, तो आप उनका ट्रीटमेंट कैसे करती हैं? और आपके हिसाब से जैसे अभी प्रेजेंट में या फिर आगे चलकर इस समस्या का लॉन्ग टर्म क्या हो सकता है मैम?
अच्छा, आपने तीन क्वेश्चंस पूछे हैं। तो पहला क्वेश्चन आपने पूछा था कि एंजाइटी हो ही ना, क्या करें, ऐसे ये पूछा था।
जी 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 जी
तो ऐसा है कि मैं हमारे स्टूडेंट्स को ये बोलना चाहूंगी कि देखो, हमारा जो जिस चीज पे कंट्रोल है हमें उस पर फोकस करना चाहिए। जो बाहर दुनिया में इस समय सिचुएशन है उस पर हमारा कंट्रोल नहीं है, लेकिन हमारे अपने इंटरनल मेंटल एटमॉस्फेयर, हमारा माइंड का क्या है, उस पर हम बिल्कुल कंट्रोल रख सकते हैं। और कैसे रख सकते हैं, हमें कुछ रूटीन बनानी पड़ेगी, कुछ डिसिप्लिन फॉलो करना पड़ेगा। जो मेरे पास बच्चे आते हैं मैं उनको ये सिखाती हूँ। मैं आपको प्रैक्टिकल टिप्स बताऊंगी जो कि यूजफुल है। एक्चुअली लेक्चर नहीं दूंगी, बस प्रैक्टिकल टिप्स बताऊंगी।
जी जी बिल्कुल मैम।
नंबर 1, बेनिफिट फाइंडिंग।
जी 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 बिल्कुल।
बेनिफिट फाइंडिंग करे वो। देखो, कितनी भी सिचुएशन बुरी हो, हरी बुरी से बुरी सिचुएशन में भी कुछ ब्लेसिंग्स या अपॉर्चुनिटीज या बेनिफिट्स होते हैं। तो हमें अपने माइंड को इस तरह से ट्रेन करना चाहिए कि हम नेगेटिव सिचुएशन में भी बेनिफिट्स ढूंढ सकें।
जी।
अपने माइंड को इस तरह से हमें प्रोग्राम करना है। तो आप अगर ये लॉकडाउन देखोगे तो लॉकडाउन में ठीक है, सब कुछ, उनकी पढ़ाई रुक गई है, फ्रस्ट्रेशंस हो रही है, वो जायज़ है, वो रिस्पॉन्स, साइकोलॉजिकल रिस्पॉन्स उनका जायज़ है।
तो मैम थोड़ा सा इंटरप्ट, मैम कि कैसे ये करें, कैसे वो अगर इन्हें अपने माइंड को।
हाँ, मैं बता रही हूँ आपको, बता रही हूँ। हाउएवर वो क्या करें, एक तो सबसे पहले अपनी एक रूटीन बनाएं दिन की, ठीक है। सुबह उठे, टाइम पर उठे और अपना थिंग्स टू do का लिस्ट बनाएं। ये नहीं कि मैं कुछ कहीं जाना नहीं है तो कैसे भी दिन बीत जाए, इस तरह से एटीट्यूड नहीं रखना। Create a routine, wake up on time, make your bed. While you're still lying in bed, affirmations करें। Affirmations positive statements होती हैं जो अपने आप जब हम आपको बोलते हैं हमारे माइंड में पॉजिटिव ग्रुप बनते हैं, तो बेड में लेटे लेटे वो बोले that I am healthy and happy. अपने आप को हेल्थ कॉन्शियसनेस दें। I have a strong immune system, I am relax, I can face this, this too shall pass. इस तरह से एफर्मेशंस अपने आप को लेटे लेटे ही बोलें और फिर एक पॉजिटिव नोट पे अपना दिन शुरू करें। उसके अलावा एक सारा दिन में उनकी एक रूटीन होनी चाहिए कि मुझे थोड़ी एकेडमिक पढ़ाई करनी है या मेरा स्क्रीन टाइम कितना है, नॉन स्क्रीन टाइम कितना है। फिर अपने डाइट, अपनी केयर करें, माइंड बॉडी एंड स्पिरिट की कैसे केयर करें। माइंड में पॉजिटिव चीजों को, ये जो जितनी नेगेटिव न्यूज आ रही है सुबह और सोने से पहले, उठने के बाद और सोने से पहले बिल्कुल भी ये नेगेटिव न्यूज ना सुने। अपने माइंड को पॉजिटिव इनपुट देना है, चाहे वो किताब पढ़े कोई पॉजिटिव या कोई प्रोग्राम देखें, मतलब सिलेक्ट करके पॉजिटिव इनपुट अपने माइंड को दें जिससे पॉजिटिव थॉट्स बने, ठीक है। उससे माइंड का एटमॉस्फेयर स्ट्रांग बनता है, पॉजिटिव बनता है। अपने बॉडी की कैसे केयर करें, जैसे डॉक्टर अंशुल ने कहा था कि उन्होंने हॉबीज का भी बहुत अच्छा पॉइंट बोला था, जो भी उनकी हॉबीज है इस समय उससे वेबिनार्स हो रहे हैं। बहुत बच्चे मैं जानती हूँ जो कि ये मल्टीमीडिया आपकी क्या है डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स कर रहे हैं, जिसको जो शौक है वो अब ये टाइम मिला है, ये ब्लेसिंग है कि वो कोर्स करे। अच्छा, मेडिटेशन करे, जैसे कि कैसे करे वो मैं बच्चों को सिखाती हूँ जो मेरे पास आते हैं। 1 घंटा मैं उनको बोलती हूँ अपने लिए आप निकालो बच्चे, उसमें आप 1 घंटे में डीप ब्रीदिंग सिखाती हूँ मैं उन्हें को, practical diaphragmatic breathing, deep breathing, जिससे कि हमारे विचार फ्लो होते हैं, हमारे अपने विचारों पे संयम आता है। और फिर मेडिटेशन कराती हूँ मैं उनको, माइंडफुलनेस कहते हैं, माइंडफुलनेस मेडिटेशन। और फिर एफर्मेशंस, और जैसे आपने डायरी एंट्री बोली है उनको मैं डायरी बनाने के लिए बोलती हूँ, उसमें सारे अपने इमोशंस आउटलेट करें। अगर उनको एंजाइटी महसूस होती है, मैं उनको सबसे पहले उनको ये बताती हूँ कि अगर आपको इतनी एंजाइटी हो रही है कि आपकी डेली रूटीन खराब हो रही है, डेली रूटीन का फंक्शन नहीं हो रहा, तब आपको डेफिनेटली एक mental health प्रोफेशनल के पास जाना ही चाहिए। अगर माइल्ड एंजाइटी है तो आप अपने घर में फ्रेंड के साथ या अपने किसी क्लोज कॉन्फिडेंट के साथ बात करें, और बात करना पहला स्टेप है, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने से रिलीफ मिलता है एंजाइटी की फीलिंग्स को। अगर वो भी नहीं कर सकते फिर वो काउंसलर के पास आए। मैं टेलीफोन पे भी अब काउंसलिंग लेती हूँ बच्चों की, स्टूडेंट्स बहुत आते हैं मेरे पास, और अगर एंजाइटी को हम हैंडल नहीं करते तो वो depression बन जाता है। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि बच्चों को इनकरेज किया जाए इसको एक्सप्रेस करने के लिए। एक प्रैक्टिकल चीज़ मैं समझती हूँ कि जितनी भी हमारी यूनिवर्सिटीज़ और ये स्कूल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको एक mental health सेल खोलना चाहिए। यहाँ कोई यूनिवर्सिटी से भी गेस्ट है शायद, तो I think और our educational institutions should set up, है ना, they should set up a mental health cell comprising of a psychiatrist doctor, a psychologist or a counselor, the dean of the institution, and the senior faculty members of the institution.
ji ji ma'am.
And the mental health cell should work at providing, monitoring the stress levels of the students. कुछ online tools होते हैं जैसे कि stress, है ना, stress.
जी बिल्कुल मैम, इसके लिए मैं प्रोफेसर साहब से बिल्कुल पूछूंगा सवाल। जी
हाँ जी,
जी।
मैं बोलूँ अभी या?
तो मैम जी मैम बस आप 1 मिनट में अपना आंसर खत्म करें मैम, थोड़ा सा टाइम भी हमारे पास कम है मैम, तो बस फिर मैं आगे क्वेश्चन पहुँचता हूँ, तो आप बस 1 मिनट में जवाब दीजिए।
हाँ, अच्छा, तो मतलब है कि अगर ठीक है, मतलब mental health सेल्स को मॉनिटर करना चाहिए हमारे स्टूडेंट्स के स्ट्रेस लेवल्स को, ताकि उनका स्ट्रेस जो है, एंजाइटी जो है, depression में ना टर्न हो जाए। तो बस ये लॉकडाउन खत्म होने के बाद भी चलना चाहिए, because बच्चों को काफी अडेप्ट करना पड़ेगा, ये वापस फिर से आएंगे पढ़ाई में तो फिर भी उनको थोड़ी स्ट्रेसेस होंगे। तो ये सारी चीजें मैं बोलूंगी बस।
जी हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद मैम। और मैं अभी अपने सभी दर्शकों से ये अनुरोध करना चाहूँगा कि हमारी काउंसलर सर, आप एक बहुत बड़े न्यूज़ डेली से जुड़े हुए हैं सर, तो क्या मीडिया स्टूडेंट्स जिनकी संख्या बहुत बड़ी है उनकी mental health इश्यूज या उससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स को इम्प्रूव करने में मदद कर सकती है मीडिया? और अगर कर सकती है मदद तो कैसे कर सकती है?
बिल्कुल कर सकती है और कर रही है। जिस वक्त सब लोग अपने घरों में कैद थे, प्रधानमंत्री ने कहा कि आपकी देहरी ही आपकी लक्ष्मण रेखा है, और पूरे हिंदुस्तान ने इस लक्ष्मण रेखा का तकरीबन पालन भी किया।
जी जी जी
और हर आदमी घर में क्या कर रहा है और बाहर की दुनिया में क्या चल रहा है, इसको बाहर की दुनिया का जो परिचय घर के भीतर रहने वाले लोगों से कराया और घर के भीतर चलने वाली चीज़ों को बाहर की दुनिया से परिचय कराया, ये सिर्फ मीडिया ने ही किया।
जी
मुझे लगता है कि इस बहुत ही जिम्मेदारी के साथ इस पूरे 60 दिन से ज़्यादा का जो वक्त बीता है, इसमें मीडिया ने बहुत सारे खतरे उठा के काम किया है। हम 4 कोरोना योद्धाओं को, हमने अलग अलग कैटेगरी के योद्धाओं को, जो फ्रंट लाइन वॉरियर हमारे थे, उनको भी हम लोगों ने बहुत हौसला दिया है। बच्चों के लिए भी हम लोगों ने तो बहुत सारी चीज़ें की हैं। मतलब मुझे लगता है कि इस तरीके की कभी किसी ने कल्पना नहीं की होगी कि ऐसा दिन देखना पड़ेगा, और ऐसी हम लोगों ने भी कभी कल्पना नहीं की थी कि हम लोगों को मास्क बनाना, मास्क लगाना, कैसा ठीक होगा मास्क लगाना, नाक के ऊपर कितना जाना, नाक के नीचे मुंह को कितना खोल के रखना, या क्या क्या चीज़ें हम लोगों ने इस दौरान नहीं सिखाई। एक मास्टर ट्रेनर की भूमिका में रहा है मीडिया इस दौरान। और जो mental health की आप जो बात करते हैं, बच्चे मतलब सल्यूट करने की बात है कि बड़ों ने तो चाहे थोड़ी बहुत गलतियां की हों इस लॉकडाउन के दौरान, लेकिन बच्चों ने जो अनुशासन दिखाया है वो मतलब हैट्स ऑफ करने वाली बात है। और जिस तरीके का उन्होंने अनुशासन किया, लेकिन चूंकि बच्चे बहुत क्रिएटिव होते हैं, चुप नहीं रह सकते, हम उनको 100 बार टोके चाहे 200 बार टोकें, बच्चों के दिमाग में कुछ ना कुछ चलता रहता है। मीडिया ने भी बहुत सारे, हम लोगों ने भी अपने यहाँ बहुत सारे तरह के प्लेटफॉर्म्स दिए कि आप अपने घर जो क्रिएटिव काम कर सकते हैं वो प्लीज़ करिए और वो हमको दीजिए, हम सबको बताएंगे। मैं एक अपने यहाँ छोटे से एक कॉलम का जिक्र करता हूँ, एक वीथिका जिसको अंग्रेजी में गैलरी कहते हैं, उस वीथिका एक कॉलम की हमने शुरुआत की और उसमें हमने 12वीं तक के बच्चों के लिए एक मंच दिया कि जिसमें वो अपनी क्रिएटिव जो भी चीज़ें करते हैं वो हम लोगों से साझा करें और हम लोग पब्लिश करें। मैं कानपुर शहर की केवल एक आपको फिगर दे रहा हूँ जिसमें हम लोग कविता, कहानी या कोई पेंटिंग हम लोग उनकी छापते थे। 600 से ज़्यादा हमारे पास पर डे मेल आते थे। आप कल्पना कर सकते हैं कि एक शहर में 600 से ज़्यादा बच्चे इसी धुन में लगे रहते थे। हमारे पास ढेरों सिफारिशें आती थी कि हमारे बच्चे की छाप दीजिए, हमारे बच्चे की छाप दीजिए। सोचिए ना कि बहुत सारा मीडिया ने बच्चों को इंगेज रखने में जो भूमिका निभाई है। जैसे कि हम लोगों ने बहुत सारे कॉलम शुरू किए कि जैसे घर के खराब हो जाने वाले या कबाड़ माने जाने वाले सामान से कुछ अच्छी चीज़ें बनाई, वो भी हमने सामने रखा। हम लोगों ने एक कॉलम शुरू किया कि गुरुजी की चिट्ठी, उसमें हम लोगों ने बताया कि गुरुजी इस जो अपने घर में बंद हैं वो कैसे बच्चों को गाइड कर रहे हैं, अपने उनके जो फॉलोअर्स हैं उनको जो बहुत मानते हैं वो अपने बच्चों से कैसे आग्रह कर रहे हैं कि आप कैसे इस लॉकडाउन पीरियड में अपने समय का सदुपयोग कर रहे हैं, कैसे अपने स्वस्थ रखें, कैसे अपनी पढ़ाई को जारी रखें। हम लोगों ने अभी 2 दिन पहले, 3 दिन पहले एक कोचिंग सेंटर्स वालों से वेबिनार हम लोगों ने की, उसमें बहुत तरह के अनुभव हम लोगों के सामने आए, वो भी हम लोगों ने सामने रखा कि कैसे चैलेंजेस आ रहे हैं। हम एक गार्जियन के रूप में भी एक हैं, हम लोग एक मीडिया के रूप में तो मान लीजिए हैं ही हैं, लेकिन हमको हमारी चिंता ये भी है कि हमारे बच्चा कैसे स्कूल जाएगा, कैसे पढ़ेगा, कैसे आगे क्या होगा। ढेर सारी चुनौतियां अभी सामने, लेकिन उन छोटी-छोटी चीज़ों को हम लोग जैसे जैसे गुत्थी ये सुलझती जा रही है हम लोग सामने ला रहे हैं। और मुझे लगता है कि ये एक ऐतिहासिक पल है सीखने सिखाने का। मीडिया ने भी बहुत कुछ इस दौरान सीखा है। हम लोग जिस तरीके से बात कर रहे हैं ये भी उसका एक पड़ाव है।
बहुत
जी जी, आवाज आ रही है आपकी।
जी जी।
अंशुल।
सर मैं आपको बताऊं कि इस लॉकडाउन के माहौल में सर हमने एक रजिस्ट्रेशन कैंपेन भी चलाया था सर, यही कोई एक सप्ताह पहले। तो सर तो हमें लगभग हजारों से ज़्यादा रिस्पॉन्स आए और सर उनमें स्टूडेंट्स थे सर, वो रिस्पॉन्सेज स्टूडेंट्स के भी थे और यहाँ तक कि प्रोफेसर्स, डॉक्टर्स, असिस्टेंट प्रोफेसर्स और हर फील्ड से लोगों के थे। और सर उनका सवाल जो था सर कॉमन था कि उनके mental health इश्यूज का क्या है। स्टूडेंट्स का ये सवाल था कि उनके फ्यूचर का क्या होने वाला है, उनकी क्लासेस कैसे होंगी, उनका करियर का क्या हो रहा है। तो सर मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ कि लॉकडाउन के बाद जब स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज खुलेंगी तो स्टूडेंट वेलफेयर के लिए आपके क्या मेजर्स होंगे फैजुल साहब? क्या क्लासेस की रीओपनिंग के बाद आप क्या काम करने वाले हैं सर, और स्टूडेंट्स की काउंसलिंग कैसे कराएंगे आप फैजुल साहब?
देखिए, जो सबसे ज्यादा पहले तो सबसे शुक्रिया आप लोगों का। सबसे ज्यादा जो परेशानी बच्चों की आ रही है, खास करके हमको कॉल आती है कि हमारा एग्जाम क्या होगा, हमको कैसे पास करेंगे, प्रमोट कैसे करेंगे। और सबसे बड़ी परेशानी हिंदुस्तान में अभी भी है जो गांव में खासकर जो बच्चे यहाँ से भी गए हैं, जाने में ही बहुत सारी परेशानी हुई।
जी जी
18,000 स्टूडेंट को कैसे भेजा गया है ये सामने से देखा है। इस रमजान में भी बहुत सारे रोजे रख करके गए हैं, बहुत सारे परेशानियां उठा करके गए हैं, ट्रेन से बस से कैसे कैसे गए हैं, बहुत मतलब परेशानी तो सबको पूरे हिंदुस्तान में हुई। लेकिन उनको जो सबसे बड़ी परेशानी आ रही है वो इंटरनेट कनेक्शन की। ऑनलाइन क्लासेस कितना भी मतलब अगर हम कोशिश कर रहे हैं लेकिन इस तरह नहीं हो पाती। एक तो साइकोलॉजिकल बहुत बड़ा इफेक्ट, यहाँ पर हमारे साथ दो साइकियाट्रिस्ट भी हैं, बहुत मतलब एक्सपीरियंस होल्डर भी हैं, तानिया मैम है और अंशुल मैम, अंशुल सर बताएंगे अच्छा सा कि बहुत बड़ा प्रेशर ये हो जाता है साइकोलॉजिकल, हमें ये हो जाता है कि अगर हमसे ये कहा जाए कि आपका ये महल है, राजमहल है, लेकिन आप इस राजमहल से बाहर नहीं जा पाएंगे, आपको इसी में कैद कर दिया जाएगा।
जी जी
तो इसी में बहुत बड़ा वो साइकोलॉजिकल बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ जाता है हम लोग में। एक स्टूडेंट हूं मैं भी, एक पीएचडी स्कॉलर हूं, मुझे भी मालूम है कि मुझे इस कैंपस से, इस हॉस्टल से बाहर नहीं जाएगा, बल्कि एक नोटिस आ जाती है और साइन करवाया जाता है कि आपके यहाँ कोई भी मिलने नहीं आएगा। हॉस्टल के अंदर मेरे कमरे में आ रहा है। भले ही एक आजादी होती थी, जो वो आजादी को अगर हमको ये लगता है प्रेशर हो गया, और उस प्रेशर को इतनी सब कुछ है, इंटरनेट है, खाने पीने की चीजें, पानी है।
सर मेरी बात सुनिए। सर मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ आपको सर। सर आप स्टूडेंट्स के द्वारा इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव रह चुके हैं, तो बेसिकली आप स्टूडेंट कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं। 40 करोड़ की जो भारत की स्टूडेंट लीडर रह चुके हैं, तो सर आप स्टूडेंट कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, तो वही जब सब कुछ वापस रीओपन होगा लॉकडाउन के बाद सर, यूनिवर्सिटीज खुलेंगी, स्कूल्स खुलेंगी, तो उनके वेलफेयर के लिए आप क्या करेंगे? क्लासेस रीओपनिंग के बाद काउंसलिंग आप कैसे करेंगे सर, करवाएंगे सर?
बिल्कुल, देखिए जैसा भी जो डिपार्टमेंट वाइज होता है, अगर जो भी उनकी परेशानी आती है, हम जा करके जैसे भी डीन वेलफेयर स्टूडेंट के पास अगर उनसे परेशानी का हल सोल्यूशन होता है तो उसको कोशिश करेंगे कि उनके लेवल पे प्रॉक्टोरियल टीम है उनके हिसाब से, जो टीचर हैं उनसे कोशिश किया जाएगा, जिनके अभी सेशनल्स रह गए थे, जिनके अभी एग्जाम्स रह गए थे, जो ग्रेजुएशन और पीजी के स्टूडेंट थे, उनकी कोशिश करेंगे। जो खास करके +2 के जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे उनका अभी बोर्ड का एग्जाम रह गया था। बहुत सारे अभी सबसे बड़ी परेशानी जो बच्चे चौबीसों घंटे बिल्कुल पढ़ाई में बिल्कुल अपना अपना नीट में दे रहे थे, नीट के लिए लाइब्रेरी और रीडिंग रूम में दे रहे थे, वो अचानक से उनका डिस्टर्ब हो जाना पढ़ाई का, और फिर उसके बाद कोई भी ना लाइब्रेरी का फैसिलिटीज, ना रीडिंग रूम का फैसिलिटीज, ना कोई शॉप ऐसी कि वहां पर किताबें और नोट्स ले लें, वहां गाँव में इस तरह की चीजें नहीं मिल सकती। अब वहां पर आएंगे, अचानक से उनका एक बर्डन होगा। खैर ठीक है, वो एक वक्त है, संभालने की कोशिश करेंगे हम, उसमें पूरा ये सपोर्ट करने की कोशिश करेंगे। जो हम लोग इस मेंटल तैयारी में हैं कि अभी 8 के बाद या हो सकता है अगस्त में यूनिवर्सिटी खोलने के प्लान में है, अगस्त में जैसे यूनिवर्सिटी आएंगे बच्चे आना शुरू करेंगे तो सबसे पहले तो उनको अभी परेशानी सबसे बड़ी आने वाली है कि हॉस्टल में कैसे एंट्री हो, फिर उनका डाइनिंग कैसे शुरू हो, फिर उनकी पढ़ाई कैसे शुरू हो, फिर उनके मतलब स्टेप बाय स्टेप उनके लिए बहुत ज्यादा जो 8-10 दिन होते हैं ये बहुत लौटने के बाद बहुत ज्यादा मतलब अपने साइकोलॉजिकल अपने आने पे बाकायदा खास करके एक माहौल में रचने के लिए बहुत मतलब 2 महीना जो घर पे काटा हो, 2.5 महीना काट करके और फिर उसके बाद आए और फिर अचानक से वो एक हफ्ता लगता है कम से कम यहाँ पर, तो उसको
सर
हर डिपार्टमेंट, हर फैकल्टीज वाइज और स्टूडेंट वाइज, हॉस्टल वाइज जितना भी हो सकता है कि कोशिश करेंगे कि उनसे इंटरेक्शन हो, क्योंकि कम स्टूडेंट भी नहीं है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कैंपस में। आप जानते हैं कि अगर स्कूल्स के मिलाए जाए तो करीब 40,000 के करीब स्टूडेंट है, तो वो एक छोटा नंबर भी नहीं है, बहुत बड़ा नंबर है। तो इसको कोशिश में हम लोग हैं और रोज बात हो रही है कि कैसे कैसे किया जाए।
जी जी जी
बहुत सारे जैसे देखिए ऑनलाइन क्लासेस की परेशानी आ रही है, अब नहीं बच्चे कर पा रहे हैं, वो सबसे ज्यादा फोन कर रहे हैं कि अभी एग्जाम के लिए कह दिया।
सर थोड़ा सा मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ सर, मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ आपको। सर आप स्टूडेंट लीडर हैं, तो सर उनको ऑनलाइन क्लासेस की प्रॉब्लम्स आ रही हैं सर, तो क्या आपने इस पर सवाल उठाए हैं सर?
मैं वाइस चांसलर साहब से और जो कंसर्न अथॉरिटीज हो सकता है जैसे रजिस्ट्रार है, प्रॉक्टर साहब, इन लोगों से मैंने बात करने की कोशिश बात भी किया और इनसे ये भी कहा कि इन्होंने कहा कि ऑनलाइन एग्जाम दिया जाएगा, ऑनलाइन एग्जाम की डेट भी दे दी कैसे किया जाएगा, लेकिन ऑनलाइन का एग्जाम हम चूंकि इस माहौल में इतना अच्छा इंटरनेट होने के बावजूद भी हम सही से नहीं कर पा रहे।
जी जी जी
मतलब आप देख रहे हैं कि हर चीज नहीं हो पा रही है वीडियो, लेकिन जो बच्चे गांव में हैं, जो बच्चे वहां पर हैं, बहुत दूर है, जैसे कश्मीर में इंटरनेट बंद है, जैसे बहुत सारी जगह पर इंटरनेट भी बंद हो जा रहा है और नेटवर्क नहीं आ रहा है, तो उनके लिए सबसे बड़ी जो परेशानी आ रही है वो बार बार यही चीज हमको कंसर्न कर रहे हैं। और इसी मुद्दे को लेकर के बार बार हम ये कह रहे हैं कि ऑनलाइन एग्जाम की या तो आप ले लीजिए, और जो बच्चे बच रहे हैं तो वापस जब आए तो उनको ऑफलाइन यहाँ करा दिया जाए, यहाँ पर जब इंटरनेट हो ही जाएगा, फैसिलिटीज आई है, यहाँ का वाईफाई है, उससे जो है आप कर लेंगे, क्योंकि वहां पर बहुत सारी ऐसी जगह परेशानी हो रही है। बहुत सारे फॉरेनर्स स्टूडेंट थे, वो भी बहुत परेशानी आ रही, मतलब बहुत सारे लोगों की बहुत सारी परेशानी है कि मतलब दिन रात लोगों में यही चीज। अभी एक बहुत बड़ा टेंशन ये भी है कि क्या होगा आखिर, हम कैसे मैनेज करेंगे अपनी पढ़ाई को, अपने कैरियर को कैसे मैनेज करेंगे, इसको लेकर के भी बहुत जो है हम
जी सर, मैं फिर से इंटरप्ट करता हूँ सर, कि सर पढ़ाई जी बिल्कुल बहुत ज़रूरी थी, और लेकिन सर आज का हमारा टॉपिक है सर mental health. तो मैंने आपसे पूछा था सर कि काउंसलिंग के लिए सर आप क्या आप कुछ कर रहे हैं कि स्टूडेंट्स की काउंसलिंग हो, उनके लिए साइकाइट्रिस्ट, स्टूडेंट काउंसलर्स अवेलेबल हो, जिससे उन पर मानसिक दबाव ना हो सर, और फिर वो अपनी पढ़ाई को अच्छे तरीके से कंटिन्यू कर सकें।
देखिए, हमारे यहाँ एक बहुत अच्छी चीज है जो कैंपस के अंदर एक बहुत फैमिलियर रिलेशन होता है स्टूडेंट के बीच में, हॉस्टल के बीच में एक दूसरे से इंटरेक्शन होता है। हॉस्टल के अंदर हर फैकल्टी वाइज होता है कि जैसे इसमें मतलब हर किसी से डायरेक्ट इंटरेक्शन होता है बच्चों का। तो अगर एक बार ये माहौल यहाँ पर वापस आ जाते और उसके बाद मुझे नहीं लगता कि एक हफ्ता।
जी सर, इंटरप्ट कर रहा हूँ मैं आपको सर कि सर इन प्रॉब्लम से वो डील कैसे करे सर?
देखिए, इन प्रॉब्लम से बताना चाहता हूँ कैसे डील करना है। सिंस फिजिकल आइसोलेशन हो चुकी है तो मेरे को लगता है कि जहाँ पे है अपने फैमिली मेंबर्स के साथ मैक्सिमम से मैक्सिमम टाइम स्पेंड करें। ऑनलाइन क्लासेस को बिल्कुल टाइम बाउंडली एक टाइम पे स्टार्ट करना है और एक टाइम पे खत्म करना है, ये नहीं कि रैंडमली किसी टाइम पे you can start. और बिल्कुल भी इस टाइम पे उनको स्ट्रेस ऑफ एग्जाम का स्ट्रेस लेने की कोई जरूरत नहीं है। फ्रेंड्स से वीडियो कॉलिंग के थ्रू कनेक्ट हो सकते हैं या कोई भी क्वेरी है अपने टीचर से वीडियो कॉलिंग के थ्रू कनेक्ट हो सकते हैं। फिजिकल एक्टिविटी सिंस लॉकडाउन के दौरान कम हो गई तो उनको इस दौरान ज्यादा फिजिकल एक्टिविटी करनी चाहिए। फिजिकल एक्टिविटी जैसे कि एरोबिक्स कर सकते हैं, डांस के फॉर्म में कर सकते हैं, yoga कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं,
जी
या जैसे जो लोग म्यूजिक के शौकीन है वह म्यूजिक सुन सकते हैं, जो सिंगिंग के शौकीन है गाना गा सकते हैं।
बहुत बहुत
बेसिक हॉबी को अपने फोकस करना है इस दौरान।
सर मैं वापस आप की हो गई है या फिर उसकी शुरुआत हो रही है, तो आप क्या सजेस्ट करना चाहेंगे हम स्टूडेंट?
ठीक है, आपको आवाज़ आ रही है? हेलो?
जी बिल्कुल, जी
अच्छा, तो बेसिकली
बिल्कुल मैम, मैं आपकी आवाज़ सुन पा रहा हूँ।
जो स्टूडेंट्स मेरे पास आते हैं ऑलरेडी जिनको एंजाइटी है या शुरू हो रही है, उनको मैं बोलती हूँ कि आप अपने ऊपर अपने मेंटल इनर एनवायरनमेंट पे फोकस करें, जिससे कि आप अपने माइंड को पॉजिटिव कैसे रखें। उनमें से नंबर 1 मैंने आपको बताया था कि जो भी उनकी हॉबीज या इंटरेस्ट हैं उस पर आजकल वेबिनार्स हो रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं, तो वो उस पर करें। प्लस एक डिसिप्लिन डे रखें अपना। एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है जिससे कि फील गुड हार्मोन्स जनरेट होते हैं, सेरोटोनिन और जितने भी फील गुड हार्मोन्स हैं उसके लिए आप बेशक थोड़ा सा वॉक कर लीजिए या वर्चुअल जिम कर लीजिए। प्लस मैं मेडिटेशन और डीप ब्रीदिंग पे बहुत एम्फेसाइज करती हूँ। होलिस्टिक का मतलब है कि माइंड, बॉडी एंड स्पिरिट तीनों एक हार्मनी में होनी चाहिए। तो होलिस्टिक काउंसलिंग का मतलब होता है कि बच्चों को बताया जाए कि जो माइंड का इफेक्ट है वो बॉडी पे आता है और हमारी स्पिरिट, सोल पे भी आता है, स्पिरिट पे आता है।
जी
तो इसलिए उनको माइंड की कैसे केयर करनी है, बॉडी कैसे केयर करनी है, सोल की कैसे केयर करनी है। तो प्रैक्टिकली मैं उनको ये सिखाती हूँ, जो कि मैं अभी बता सकती हूँ। एक सब बच्चों को मैं बोलूँगी कि 1 घंटा अपने लिए निकालें, जिसमें सबसे पहले साइलेंस में बैठें और डीप ब्रीदिंग करें, डायफ्रैग्मेटिक ब्रीदिंग, जो कि एक लंबी सांस आप नीचे से खींचते हैं, स्टमक के नीचे एब्डोमेन से, और फिर आप उसको जिस ऊपर लेके जाते हैं लंग्स तक, फिर आप होल्ड करते हैं और फिर आप उसको मुंह से रिलीज करते हैं। ये आप जब 7-10 मिनट करेंगे तो देखेंगे कि आपका जितना भी माइंड ओवर एक्टिव वर्क कर रहा था वो अपने आप स्लो हो जाएगा। आपका जो स्ट्रेस और एंजाइटी जैसी जो दिमाग रेस कर रहा था वो स्लो डाउन हो जाएगा। और उसके बाद फिर मैं उनको माइंडफुलनेस मेडिटेशन होती हैं, जिससे कि उनको बिल्कुल और आपको ग्राउंडिंग हो जाती है, आप बहुत सेंटर्ड और काम और स्टेबल हो जाते हो। और फिर एफर्मेशंस मैं उनको सिखाती हूँ, जैसे मैंने आपको पहले बताया था। तो इससे फिर वो रोज रोज अगर अपनी लाइफ में ये एक्चुअली में रूटीन में लाएंगे तो वो देखेंगे कि वो अपने ऊपर कंट्रोल रख पा रहे हैं और इतने ज़्यादा विचलित नहीं हो पा रहे हैं।
जी बिल्कुल।
प्लस मैंने बोला था जैसे ये कुछ ऐप्स हैं जिनको वो सुन सकते हैं, जैसे कि काम, CALM।
जी।
फिर एक मैं प्रैक्टिकल बता रही हूँ, ये बच्चे जो अगर सुन रहे हैं लिख सकते हैं, काम, कोरू, KORU, और स्ट्रेस बस्टर्स, और हेड स्पेस, ये कुछ ऐप्स हैं जो मेडिटेशन करवाते हैं, रिलैक्सेशन टेक्निक्स बताते हैं। रात को सोने से पहले बहुत ज़रूरी है स्टूडेंट्स को मैं ये कहूँगी कि आप अपने व्हाट्सएप और ये सारे सोशल मीडिया से डिस्कनेक्ट कर दीजिए, क्योंकि स्लीपिंग डिस्टर्बेंसेस बहुत आ रहे हैं बच्चों को आजकल। बच्चों को ही नहीं बड़ों को भी, सबको, सबके स्लीपिंग पैटर्न्स बहुत ख़राब हो गए हैं। इसलिए रात को सोने से पहले 1 घंटा पहले आप अपना सोशल मीडिया, न्यूज़ सब डिस्कनेक्ट कर दीजिए। आप अपना जो रूम का एनवायरनमेंट है उसको रिलैक्सिंग बनाइए। आप ऐसे मेडिटेशन जैसी ऐप सुने और अपने रूम की लाइट थोड़ा डिम रखिए। रात को गर्म दूध लीजिए, गर्म वार्म बाथ लीजिए। और एक बेड में आप लेटकर प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन कर सकते हैं, जिसमें हम मसल्स को टेंस रिलैक्स टेंस रिलैक्स करके पैरों से लेकर सिर तक जाते हैं, जिससे कि सारी बॉडी की मसल्स रिलैक्स हो जाती हैं। और साथ साथ में सांस भी हम we watch our breath, जिससे कि हमारा माइंड भी स्लो हो जाता है। तो इस तरह से अपनी एनर्जी को हारमोनियस बनाकर फिर आप कॉन्शियसली फिर आप सोएंगे, कॉन्शियसली रिलैक्स करके फिर आप अच्छी नींद और साउंड स्लीप ले पाएंगे। तो ये सारी टिप्स हैं जो आजकल मैं बच्चों को करा रही हूँ जो मेरे पास आते हैं। और
मैम मैं आपसे एक जी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ मैम कि अगर आप टेली कम्युनिकेशन भी करती हैं क्या मैम?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, मैं करती हूँ टेलीकॉम काउंसलिंग, अब शुरू कर दी है।
जी जी, काउंसलिंग सॉरी जी। तो मैम मैं पूछना चाह रहा हूँ आपसे, रिक्वेस्ट है मैम कि अगर आपकी परमिशन हो मैम तो हम अपने शो के माध्यम से या फिर शो के बाद अपने NGO के माध्यम से मैम क्या आपको भी इंक्लूड कर सकते हैं मैम टेली काउंसलिंग के लिए मैम?
हाँ श्योर, आप कर सकते हैं। मुझे आप एक बार अलग you can talk to me separately कि कितने आवर्स के लिए मैं आपको अपने आवर्स।
जी बिल्कुल। सर 2020 को अगर देखा जाए तो ये खासा अच्छा नहीं रहा है सर। इस लॉकडाउन में लोग फंसे हुए हैं सर जी, और उनके दिमाग और मानसिक स्थिति पर भी इसका असर हो रहा है। तो क्या मीडिया ने अभी तक इसे पार पाने के लिए अपना रोल सही से निभाया है सर? और मीडिया ने 40 करोड़ स्टूडेंट्स जिन पे एग्जाम्स, करियर और उनके ऑनलाइन क्लासेस का जो प्रेशर है, तो उस पर सवाल अभी तक मीडिया ने सर नहीं उठाया, ऐसा भी
देखिए, ये मीडिया कोई एजुकेशन के लिए स्पेसिफिक कोई चीज नहीं निकालता, वो समग्र में निकालता है। तो अखबार जो है पूरे परिवार का अखबार होता है, उसमें हर सेगमेंट होता है, स्टूडेंट भी उसका एक बड़ा पार्ट है। और जब हम छोटे से लेके बड़े तक का, बच्चों से लेके बूढ़ों तक का, खेल से लेके मनोरंजन तक का, उनकी माथा पच्ची से लेके और सुडोकू तक का ख्याल रखते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि इस तरीके की चीजें स्पेसिफिकली अभी ही एड्रेस की जानी चाहिए।
जी।
ये सब चीजें कहीं न कहीं मेंटल हीलिंग के लिए ही होती हैं, मेंटल आपका डाइवर्जन करने के लिए होती हैं कि आप गलत तरीके से या जो गलत चीजें हो रही हैं जिनका हमारे दिमाग में बुरा असर पड़ता है, उन बुरे असर से हम कैसे उबर सकते हैं, इन सब चीजों के लिए ही होती है।
जी।
मुझे लगता है कि ये बात कुछ हद तक कह सकते हैं, लेकिन उसमें किसी इंसानी शख्सियत का नाम नहीं है। ये बदनामी की 2020 जो है बहुत अच्छा नहीं रहा, तमाम कारण उसके रहे हैं, तो उसका निदान भी है। जैसे हम लोग सोचते हैं कि आपदा में कहीं ना कहीं अवसर आते हैं, तो वो हम लोगों को उसका भी ख्याल रखना चाहिए। अब अगर आईआईटी के बच्चे अगर बहुत सस्ता कोई एक ऐसा उपकरण बनाते हैं जो कि आपके मेडिकल में काम आता है, या सैनिटाइजर जिसको कि हम लोग केवल अस्पतालों में बहुत सीमित दायरे में इस्तेमाल किया जाता था, आज अगर कोई यूनिवर्सिटी बना रही है, चाहे वो एएमयू हो, चाहे कानपुर की छत्रपति शाहू जी महाराज यूनिवर्सिटी हो, अगर सैनिटाइजर टनल कोई बना रहा है, तो ये सब सीखा तो इसी पीरियड में गया है। तो आप इसको इस रूप में नहीं कह सकते कि एड्रेस नहीं की गई चीजें, ये एड्रेस ना करने का विषय नहीं है। इस समय जब जीवन ही संकट में है, जब जीवन ही संकट में दिख रहा हो, तो उस समय बचना पहली प्राथमिकता होती है।
ये सर जी, ये सर जी, जी
आप जब स्वस्थ रहेंगे, बचेंगे, स्वस्थ रहेंगे, तो आगे करियर भी बनाएंगे।
जी सर, जी
हमारा मतलब मुझे लगता है कि एकदम पिन पॉइंट की बात पर केवल हो जाना कि इस चीज को एड्रेस ही नहीं किया गया, ये उचित नहीं होगा।
सर मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ आपको सर। नहीं सर, मैं आपसे पूछ रहा हूँ सर, इंटरप्ट कर रहा हूँ कि हाल ही में सर मीडिया ने स्टूडेंट्स के प्रॉब्लम जैसे ऑनलाइन क्लासेस, एग्जाम्स, करियर, क्योंकि सर स्टूडेंट के बारे में आज हम डिस्कस कर रहे हैं सर, तो उनके mental health को ही डिस्कस किया जा रहा है सर। तो mental health जो कि बहुत बड़ा इशू है, और जिस तरह का डॉगमा जो सर हमारी कंट्री में बना हुआ है mental health का, कि mental health को जिन्हें भी mental health इश्यूज होती हैं वो सामने नहीं आना चाहते, क्योंकि उन पे प्रेशर, पीयर्स प्रेशर जिसे बोला जाता है सर, वो भी होता है सर। तो सर इस पे अगर मीडिया ने सवाल उठाया होता तो गवर्नमेंट ने काउंसलिंग सेंटर, तो अगर ये बात गवर्नमेंट तक पहुंचती तो मीडिया ने तो सर पहुंचती तो गवर्नमेंट शायद।
शिवम जी, मुझे लगता है सवाल अभी बहुत जल्दी और बहुत आधा अधूरा सा है कि पहली हमारी लड़ाई कोरोना से है।
जी जी जी
mental health तो उस mental health हमारा तभी ठीक होगा जिस दिन हमको ये सूचना मिलेगी कि हमने इसका इलाज खोज लिया, कोई टीका खोज लिया, कोई दवा खोज ली। ये जितना पेंडेमिक है पहले उससे निपटना सबसे बड़ी जरूरत और चुनौती हमारी यही है।
जी
उसके बाद बाकी चीजें तो खुद ही नॉर्मल हो जाएंगी। लॉकडाउन था तो लग रहा था दुनिया बंद हो गई, लॉकडाउन हुआ तो लगा दुनिया बंद हो गई, लेकिन हम लोगों ने अनुशासन से रहना सीख लिया ना।
जी सर। जी। जी।
अब जब अनलॉक हुए तो हम लोग फिर देखिए उसी स्वतंत्रता, उसी आजादी, उसी बेपरवाहीपन से घूम रहे हैं, है ना।
जी। जी।
नतीजे भी सामने हैं उसके, कुछ खतरे भी सामने हैं। तो ये मतलब हम लोग इंसान हैं, थोड़ा बहुत गलतियां करते हैं, लेकिन बहुत सारी चीजें गलतियों से सीखते हैं। एक बात जो आप कह रहे हैं कि मीडिया ने इन चीजों को एड्रेस नहीं किया, ये कहना बहुत अलग तरीके की बात हो गई। एक अभी बहुत जल्दबाजी का सवाल है ये।
जी। जी।
कारण उसका ये भी है,
सर, क्या आपको नहीं लगता सर कि मीडिया को इन चीज़ों को, mental health की चीज़ों को एड्रेस करना चाहिए sir?
मेरी बात करेंगे तो आपकी बात का जवाब होगा। Let me complete it.
Ji sir, you please complete sir.
कारण मैं उसका ये आपको बताता हूं कि ये जो चीजें हैं, ये चीजें अभी केवल इसलिए नहीं है सरकार को ही, किसी के पास, सरकार की क्या, किसी भी जगह यूनिवर्सिटी से कोई भी ऐसा क्या इंस्टीट्यूशन है जिसके पास इस बात का जवाब है कि हम लोग कैसे क्लासेस चलाएं?
Ji.
HRD के पास क्या, एमएचआरडी के पास क्या इस बात का जवाब है कि कैसे कैसे चीजें की जाएं? ये कोई जादू की छड़ी किसी के पास नहीं है जो एक मिनट में कोई वीडियो बनाएगा और उसको डाल देगा और उसको पढ़ाया जाने लगेगा। ये वन वे कम्युनिकेशन का जो सिस्टम है कि आपने वीडियो एक यूट्यूब में अपलोड किया और बच्चे उसको उसी तरीके से सीख लेंगे। अरे भाई, हजारों लाखों की तादाद में हर क्लास के वीडियो पहले से पड़े हुए हैं। तो अभी जिस वक्त आप घूम फिर नहीं सकते, चल फिर नहीं सकते, उस समय इन चीजों के सोल्यूशन कहाँ से आ जाएंगे? सरकार के दावे अपनी जगह है, धरातल पर अभी भी बहुत सारी चीजें ठीक नहीं है। वो आप जो शुरू में इशू कह रहे थे कि 40% पॉपुलेशन के पास इंटरनेट है, बिल्कुल सही बात है। रूरल बैकग्राउंड के बच्चों का हाल पूछिए ना कि कैसे वो क्लास में बैठते होंगे, कैसे एक घर में अपने बैठ के क्लास चलाते होंगे जिनके पास एक कमरे का घर है। कहाँ ये संभव है?
Ji sir.
Internet की प्रॉब्लम ही नहीं है, उसके अलावा भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। और सरकार ये क्लेम करती है कि हमने सरकारी स्कूलों तक में हमने ऑनलाइन क्लासेस शुरू करा दी हैं।
Ji.
तो ये सब सरकार के दावे हैं जो कि बहुत सतही हैं और कुछ जगहों पर शहरी इलाके में वो असरदार दिखते हैं, लेकिन ग्रामीण अंचल में अभी भी वहां पर बहुत अच्छी व्यवस्थाएं नहीं हो सकी हैं। इस सच्चाई को सब लोग जानते हैं। लेकिन अभी चूंकि हमारी
Sir 1 minute आप अपना जवाब खत्म करें सर, टाइम की कमी है।
प्राथमिकता कोरोना से लड़ाई है, इसलिए ये सवाल भी एड्रेस हो रहा है, लेकिन उसके बारे में धीरे धीरे चीजें सामने आ रही हैं। बहुत सारे लोगों ने खुद को बदला है, क्लासरूम्स की साइज बदली है, क्लासरूम के तरीके बदले हैं, तो ये भी बदलेंगे, चीजें ठीक होंगी धीरे से। उम्मीद करना चाहिए कि हम लोग ठीक करेंगे सब।
जी सर। सर बहुत बहुत धन्यवाद सर। लेकिन इससे पहले सर मैं आपसे एक दरख्वास्त करता हूँ सर, क्या सर हम अपने एनजीओ के माध्यम से दरख्वास्त कर रहे हैं सर कि स्टूडेंट के mental health को भी सर प्लीज़ सर हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं आपसे कि इसको भी एक मुद्दा बनाया जाए सर, इसको भी उठाया जाए।
हाँ ठीक है, बिल्कुल। mental health एक्चुअली कोई विटामिन सी नहीं है जिसको कि एक गोली के रूप में दे देंगे और mental health सबका ठीक हो जाएगा। ये बहुत सारे हमारे घर, परिवार, परिवेश, स्कूल, कॉलेज, इंस्टीट्यूशन, नाते रिश्ते सबसे मिल के बनता है। हमको कोई एक कड़वी बात कह देता है, हमारा मूड खराब हो जाता है। तो इसलिए इसको एक तरीके से ऐसे नहीं कह सकते कि केवल मीडिया में अगर ऐसी चीज एड्रेस हो जाएगी तो उसके सॉल्यूशंस आ जाएंगे। ये हम सब लोग मिलजुल के करेंगे। मीडिया भी एक पार्ट है, निश्चित रूप से इन चीजों को उठाया जाएगा और जब ये चीजें उठेंगी तो उसके समाधान भी खोजे जाएंगे।
जी जी बिल्कुल।
अभी हम लोगों ने प्रकाश जावड़ेकर
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी का अभी हम लोगों ने वेबिनार किया, उसमें बहुत सारे ऐसे सवाल हम लोगों ने पूछे हैं जिनको लेके कि सरकार अपनी तैयारी कर रही है, उन्होंने वो चीजें सामने भी रखी।
जी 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 सर। सर आपसे पूछ रहा हूँ सर कि आप स्टूडेंट हैं सर, आप खुद एक स्टूडेंट हैं और आपकी भी ऑनलाइन क्लासेस चल रही होंगी और आपको भी पता होगा सर कि क्या मेंटल प्रेशर होता है सर स्टूडेंट्स को। और उसके अलावा सर आप एक खुद एक इलेक्टेड स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव भी रह चुके हैं सर, तो आपने अपने लेवल पे सर स्टूडेंट्स के लिए और उनके कंसर्न्स के लिए कुछ किया सर? क्या किया? और सर आप बताएं सर कि क्या आपने ये इंश्योर किया कि वो मेंटली अफेक्टेड ना हो और उनके एग्जाम्स जो प्रॉब्लम्स है एग्जाम्स की वो सॉल्व, इसका तो जवाब आपने दिया था सर जी एग्जाम्स का, तो मतलब वो क्या आपने ये इंश्योर किया कि वे मेंटली अफेक्टेड ना हो इन ऑनलाइन क्लासेस?
बिल्कुल कंटिन्यू हम जो टच में रहते हैं स्टूडेंट्स से, मोस्टली स्टूडेंट्स ज़्यादातर अपने चूंकि ज़्यादातर फैमिलियर हैं यहाँ पर, एक दूसरे से बहुत डायरेक्ट जानते हैं, तो सब डायरेक्ट फोन करते हैं कि कैसे होगा ये सारी चीज़।
जी जी जी
तो खैर उनके लिए एक बहुत सारी चीज़ है, जैसे अभी राज साहब भी बैठे हुए हैं, सबको मालूम है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कैंपस में एक स्टूडेंट काउंसलिंग सेक्शन डिपार्टमेंट है, बाकायदा अलग एक बना हुआ है, जिसके एक psychology के डिपार्टमेंट के प्रोफेसर हैं साजिद अली साहब। वो उसमें बाकायदा ऑनलाइन भी जो है लोगों को काउंसलिंग किया जाता है बच्चों की, और ऑफलाइन भी, मतलब सिंगल और ग्रुप डिस्कशन के तौर पे उनका काउंसलिंग किया जाता है। उसके अलावा इसमें social work department, sociology department, ये सब बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। साइकियाट्रिक तो स्पेशल होती भी है, लेकिन इसमें बहुत बड़ा चूंकि सोशल वर्क डिपार्टमेंट भी बहुत बड़ा, चूंकि प्रैक्टिकल उनको कराया जाता है बाकायदा काउंसलिंग के लिए। हम लोग को सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट से हैं तो हम लोग को भी ये चीजें सिखाई जाती हैं। तो ये सब चीजें कि कैसे लोगों को मतलब हमें डिस्कस, साइकियाट्री डिपार्टमेंट तो सर हाई है, वो उसके लिए तो मेडिकल का पूरा
और साइकेट्री डिपार्टमेंट भी है। फैजुल,
जी जी जी
ये डिपार्टमेंट। जी सर, वो पूरा डिपार्टमेंट वो तो है ही, उसके अलावा बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। उसके साथ साथ सोशल वर्क है, सोशलिटी डिपार्टमेंट है, psychology डिपार्टमेंट है, ये सब डिपार्टमेंट्स हैं जो बहुत मतलब इसी पे ज्यादातर काम कर सकते हैं। जो अभी मैम ने बताया, तानिया मैम ने बताया और अंशुल सर ने बताया, ये बहुत अच्छी चीज है।
जी सर। सर थोड़ा सा मैं इंटरप्ट सर, फैजुल सर मैं इंटरप्ट करता हूँ थोड़ा सा आपको सर, कि आप ये बताएं कि आप अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में सर आपके आपने बताया सर 35,000 स्टूडेंट्स हैं, पूरे इंडिया में सर 40 करोड़ स्टूडेंट्स हैं, तो सर उनके लिए क्या हो सकता है सर?
नवीन सर को भी मैं सुन रहा था, बहुत अच्छी बात है।
स्टूडेंट लीडर्स जो हैं सर कंट्री के, वो स्टूडेंट कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो स्टूडेंट्स के लिए, स्टूडेंट कम्युनिटी के लिए, उनके mental health के लिए क्या कर सकते हैं, क्या कर रहे हैं?
देखिए, जो हम लोग का स्टूडेंट लीडर होता है तो एक ये ब्रिज है जो एडमिनिस्ट्रेशन और स्टूडेंट के बीच का एक ब्रिज है।
जी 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 जी
तो जो भी परेशानी होती है एक ब्रिज के तौर पर हम जा करके उससे बात रखते हैं कि उनकी जो भी परेशानी है उसको उस लेवल पे ले जा करके उनको सॉल्व कराने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए कि कहीं की परेशानी उसको अगर मेडिकल में दिखाने की है, या उसको हो सकता है कि सिर्फ साइकोलॉजिकली ऐसी ही बात करके खत्म की जा सकती है, उसके mental health को सही किया जा सकता है, तो उसमें भी कोशिश कर सकते हैं। बहुत सारी ऐसी परेशानी आती है कि पढ़ाई लिखाई के अलावा बहुत सारी ऐसी अलग से परेशानी, खाने की परेशानी, रहने की परेशानी। हमारे यहाँ एक स्टूडेंट ने सुसाइड किस बात पे कर लिया कि वो अलग रहता था, उसको कोई दोस्त नहीं था, उसकी कोई भी साइकोलॉजिकल लोगों ने मतलब नहीं हो पाया, मतलब कोऑर्डिनेशन नहीं हो पाया।
जी सर।
हम बहुत अफसोस हुआ कि हम लोग नहीं पहुंच पाए उस तक, हर स्टूडेंट के पास नहीं पहुंच पाए। तो ये हम लोग का एक मेडिटेशन है, एक तरीका का, एक हम लोग मेडिटेटर हैं, और जो भी परेशानी होती है बाकायदा हम लोग ऑफिशियल्स के पास जाते हैं। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट ने हमें फोन किया कश्मीर से, कहा कि हमारे यहाँ इंटरनेट नहीं है, हम कैसे जो है ऑनलाइन क्लासेस करें या ऑनलाइन हम एग्जाम देंगे।
जी सर। जी
तो उनकी बात को हमने रखा, तो उन्होंने कहा कि स्पेशल प्रोविजन सबको दिया जाएगा। जैसे हमारे यहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन ने कहा कि स्पेशल प्रोविजन बहुत सारे लोगों को दिया जाएगा। ये रहा साहब भी बहुत अच्छी तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन में, क्योंकि इनके लोग की मीटिंग होती है, ये बताएंगे कि हर दिन कुछ ना कुछ नया जो है होता जाता है।
जी। सर 2 मिनट में आप अपना जवाब खत्म करें सर, टाइम की कमी है हमारे पास।
तो इंशाल्लाह मुझे ये उम्मीद, हाँ बिल्कुल, मैं इस बात को मैं शुक्रिया अदा करूंगा कि ये बहुत अच्छा जो टॉपिक था और wings of desire ने किया और आप लोगों ने होस्ट किया और बहुत अच्छे मतलब हमें होस्ट के साथ साथ पार्टिसिपेंट्स मिले और क्योंकि साइकियाट्रिस्ट भी और प्रोफेसर भी और नवीन सर भी मिले, क्योंकि मैं इनको अलीगढ़ में भी जानता हूँ इस चीज़ को।
जी जी जी
तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं कि मैंने देखा है कि बहुत बड़ा रोल है। अगर ये सब लोग मिल करके, कोरोना तो बहुत बड़ी एक कहते हैं कि एक बहुत पैंडेमिक सिचुएशन है कि जो हम लोग को उम्मीद भी नहीं थी उस तरह आ गया अचानक से, लेकिन धीरे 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 हर चीज, हर बीमारी से उभरा जा सकता, हर चीज से, हर परेशानी से निकला जा सकता, और ये सब एक कहानी बनकर के होगी।
जी सर।
जब ये खत्म होगी तो एक कहानी बनकर के थोड़े दिन के बाद इंशाल्लाह उम्मीद है कि बहुत सारे डिपार्टमेंट्स इसको मिल करके हम लोग सॉल्व करें।
जी सर।